जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor classes YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। एक बहुत ही बेहतरीन यूनिवर्सिटी है और वहाँ से पीएचडी में एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। आज के इस वीडियो में मैं आपको इस यूनिवर्सिटी के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। साथ साथ यहाँ पर ये जो पीएचडी का नोटिफिकेशन जारी हुआ है इसके संबंध में भी मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। यदि आप पीएचडी करने की सोच रहे हो या पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हो, चाहे किसी भी स्टेट से पीएचडी का नोटिफिकेशन निकले, तो मैं इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले अपडेट करने की कोशिश करूँगा। तो आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि इस यूनिवर्सिटी से जो पीएचडी का नोटिफिकेशन है, यहाँ पर पीएचडी का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। बहुत सारे मन, लोगों के कैंडिडेटों के दिमाग में चल रहा होगा कि यहाँ पर नेट या सेट का होना कंपलसरी है। प्यारे साथियों, यहाँ पर वो कैंडिडेट भी पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं जिन्होंने नेट क्वालिफाई नहीं कर रखा है, जिन्होंने सेट क्वालिफाई नहीं कर रखा है। ठीक है, यहाँ पर जो पीएचडी में एडमिशन का मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो केवल और केवल मास्टर डिग्री है। यदि आपने मास्टर डिग्री कंप्लीट कर रखा है तो आप यहाँ से पीएचडी कर सकते हो। यदि आप जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके मास्टर डिग्री में मिनिमम 55% मार्क्स होने चाहिए। और यदि आप ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके मास्टर डिग्री में मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए। और यदि इतना क्राइटेरिया कंप्लीट है तो आप विदाउट नेट और विदाउट सेट के यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करके एंट्रेंस एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करके पीएचडी में एडमिशन ले सकते हो। अब यहाँ का सिलेक्शन प्रोसीजर बताया जाए तो प्यारे साथियों, सबसे पहले आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा, उसके बाद आपका वाइवो होगा और फिर आप फाइनली आपका फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी जिसके बेस पर यहाँ पर आपका एडमिशन हो जाएगा। अब वो लोग यहाँ पर सोच रहे होंगे कि सर जिनका जेआरएफ क्वालिफाई है, जिनका नेट क्वालिफाई है, जब यहाँ पर विदाउट नेट वाले भी एडमिशन ले रहे हैं तो जेआरएफ क्वालिफाई वालों को क्या बेनिफिट मिला? तो प्यारे साथियों, यहाँ पर जो जेआरएफ क्वालिफाई है उनको 20 नंबर का बोनस दिया जाएगा और जो नेट क्वालिफाई है उनको 15 नंबर का या 10 नंबर का बोनस दिया जाएगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि जो जेआरएफ क्वालिफाई है उनको 10 नंबर का बोनस दिया जाएगा और जो नेट क्वालिफाई है उनको 7 नंबर या 5 नंबर का बोनस दिया जाएगा। तो इस तरीके से जो नेट क्वालिफाई है, जो जेआरएफ क्वालिफाई है, उनको एक एक्स्ट्रा में बोनस दिया जाएगा ताकि वो उनका लाभ उठा सके। ठीक है, एंट्रेंस एग्जाम यहाँ पर सभी का होगा, चाहे नेट क्वालिफाई हो, चाहे विदाउट नेट क्वालिफाई हो, चाहे जेआरएफ क्वालिफाई हो।
उसके बाद में यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो प्यारे साथियों, यहाँ पर आप 31 दिसंबर 2023 तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और जो ला एग्ज़ाम है वो आपका 7 जनवरी 2024 को होने वाला है और यहाँ पर जो आपका एग्ज़ाम होगा वो तीन घंटे का होगा। एग्ज़ाम में 50 परसेंट होगा वो आपका रिसर्च मेथडोलॉजी का होगा और 50 परसेंट आपका सब्जेक्ट का होगा। इस तरीके से टोटल ये हंड्रेड परसेंट बनेगा। ठीक है, अब हम आगे डिस्कस करते हैं इस यूनिवर्सिटी के बारे में कि ये यूनिवर्सिटी कौन सी है। तो Indira Gandhi national open university है, जिसको हम इग्नू के नाम से जानते हैं, वहाँ से ये नोटिफिकेशन निकला है। तो मेरे हिसाब से तो हर एक कोई कैंडिडेट होगा जो सोचता होगा ऐसी बहुत ही टॉप यूनिवर्सिटियों से पीएचडी करने का। अब बहुत सारे लोगों के दिमाग में चल रहा होगा कि सर सब्जेक्ट वाइज कितनी सीट है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो उसका मैं एक अलग से नोटिफिकेशन डाउनलोड करके उसका मैं वीडियो बनाऊंगा और उस वीडियो का जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक व्हाट्सअप चैनल का लिंक दिया, उसको ज्वाइन कर लो। कोई भी पीएचडी या असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड नोटिफिकेशन होगा वो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, और उस नोटिफिकेशन के द्वारा आपको हर एक यूनिवर्सिटी से अपडेट रखा जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।